तो है भाई लोग तो कैसा तुम लोग तो यहाँ पर यार माइंटकर्फ का फिट से एक न्यूब आपडेट आने वाला है जिसके लिए तुम लोग यार काफ़ी जोर सोर से एकसाइटेड होना चाहिए यहां पर जो भराने वाला है बहत्त रीडर यह बाथ यहां पर भाट धॉक्त को तुम पूर आ भेवां जिसले यहां पर विडियो को तुम पूरा जहाइगा अब फूरки इस अपडेट का थीम होने वाला है ना वो Archology के उपर बेश होके बनने बाला है तो यहां पर तुमको काफी सारे Archology के रिलेटर आईटेम्स देखने को मिलेंगे एंड आईटेम्स देखने के बाद तुमको मजा भी आने वाला है उन चीजों के साथ क्योंकि इसके साथ तुमको काफी features मिलता है ना भाई जिसको use करके तुम बहुत सारे अच्छे अच्छे चीज़े भी प्राप्त कर पाऊगे यहाँ पर टेंजर मतलो भाई explain करता हूँ न यहाँ पर तुमको pots मिलने वाला है एंड एक brush मिलने वाला है तो देखो brush का recipe का होने वाला है वह सरे बात के बात है तो देखो brush से तुमको के करना परेगा जो pot से उनको घिसना परेगा एंड उनको घिसने से तुमको बहुत ही अच्छे अच्छे आइटम मिलने वाले है लाइक यहाँ पर दूंके emidale मिल सकते हैं दाइमन भी आइंट मिल सकते हैं तो देखो अच्छे अच्छे तुमको चीज़े मिल सकते हैं इस अपडेट में तुमको स्नीपर मिलने वाला है देको स्नीपर कैसा होता है वो मैंने वीडियो पहले भी बनाया था तो वहाँ पर देख ले ना पाकि तुमको पता होगा snipper काफी बरा सा एक एनिमल होगा जुसका यार काम होगा मिट्टी खोथ ना और snipper आ रहा है ना तो उसलिए उसके स्टीम में एक दो फ्लावर आ सकते हैं तो अब आ सकते हैं मतलब भाई बीटा स्टेज में है तो एक दम फाइनलाईज नहीं हुआ है और cherry blossom biome भी तुमको यहाँ पर देखने को मिलेगा इस update में जो देखने में बहुती beautiful लगता है भाई सच में काफी beautiful लगता है और यह तो मैंने कुछ major major चीज़ी बताया है अगर मैं तुमको अच्छे से बताओ ना काफी बरा लिस्ट हो जाएगा इस update में क्या क्या एड़ हुआ है और इस update का नाम है Trails & Tales तो सुनने में काफी beautiful लग रहा होगा ना तुरह सा fantasy वाला वाइब दे रहा होगा ना और बाकी इस update के बारे में हम डीटेल में बात तो जरूर से करेंगे डाउनलोड लिंक भी जरूर से प्रवाइड करेंगे उसका टेंसन मतलब तुम चैस लिस चैनल को न सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो अब हम बात करेंगे भाई कब तक रिलीश हो सकता है यह अपडेट तो यह अपडेट रिलीश हो सकता है भाई में तक में तक तुम समझ लो यार डिलीश होने में टाइम तो लगी जाएगा और में भी या झाल झाल